नमस्कार दोस्तों, Study with swapnil में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और खुशहाल होंगे। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने अक्टूबर में टीजीटी पीजीटी दो हज़ार बीस के एग्ज़ामिनेशन के लिए नोटिफिकेशन जारी करने की बात कही है, जो कि हम सभी लोगों के लिए बहुत ही एक खुशखबरी है। तथा आगे जो इस बीच lockdown में हमारे खासकर शिक्षक जो बंधु लोग थे, प्राइवेट टीचर्स, वो काफ़ी सफ़र किए हैं और उनके पास एक बहुत ही सुनहरा मौका होगा एक सरकारी टीचर की उपलब्धि प्राप्त करने के लिए तथा देश सेवा में अपना कुछ योगदान देने के लिए। तो, तो आइए जो बेसिकली टीजीटी पीजीटी परीक्षा के लिए उपयोगी किताबें हैं या तैयारी किस तरीके से की जाए कम समय में अधिक चीज़ों को पकड़ के, और एक तरीके से कहें कि कॉस्टली भी ना हो और पॉकेट फ्रेंडली एक तरीके से स्टडी की जाए। तो चलिए आइए उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा आज जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। देखिए, टीजीटी हो या पीजीटी दोनों में एक जैसी ही तैयारी करनी पड़ेगी आपको, क्योंकि जो क्वेश्चन के लेवल लगभग एक जैसे ही होते हैं और आने वाले एग्ज़ाम्स में ये और ही स्टैंडर्ड हो जाएंगे। तो ये कोई कहे कि टीजीटी के अलग, पीजीटी फिजिक्स और पीजीटी केमिस्ट्री के लिए अलग कुछ ऐसी तैयारी, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको पढ़ाई सिलेबस अगर आप उठा के ही देखें तो पीजीटी का थोड़ा सा इलोबरेटेड है टीजीटी के बनस्पत, क्योंकि टीजीटी में केमिस्ट्री एंड फिजिक्स दोनों ही आएगी। तो सो इसके लिए तैयारी एक जैसी ही करनी पड़ेगी। हाँ, टीजीटी पीजीटी की टीजीटी के लिए थोड़ी सी कम, बट पीजी के पीजीटी के लिए थोड़ी सी एलोबरेटेड। तो चलिए दोस्तों, कम से कम हम लोग आज इसके बारे में जान लें कि कम पैसे में हम लोग किस तरीके से स्टडी कर सकते हैं। दोस्तों, ये सलाह सिर्फ यूपी टीजीटी पीजीटी के लिए नहीं है, केवीएस, एनवीएस या डी ट्रिपल एस बी के एग्ज़ाम्स जो आने वाले हैं इस साल के आखिरी तक आपको पता चल जाएगा, उनके लिए भी बहुत उपयोगी हैं। तो चलिए आज हम लोग शुरुआत करते हैं फिजिक्स से कि किस तरीके से इसकी पढ़ाई के लिए कौन से बुक्स और कौन से मटेरियल्स अच्छे रहेंगे। तो फिजिक्स से शुरुआत अगर हम करें तो सबसे पहले सिलेबस, जाहिर सी बात है हमारे पास होना चाहिए, तो सिलेबस ज़रूरी है। उसके बाद अगर किताबों का संग्रह को देखें तो कुछ नहीं, अपनी पुरानी किताबों के पीछे जाना ज़रूरी है। ठीक, जैसे N C E R T eleventh and twelfth, अगर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी आपके पास है तो प्लीज़ उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। अगर यूपी बोर्ड वाले हमारे प्यारे बंधु हैं तो उससे अच्छा है नूतन पब्लिकेशन या पीछे के उनके टाइम के बुक्स जो हैं वो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के लिए बहुत ही अच्छे हैं, उनको पढ़ना शुरू कर दें।
एस सी वर्मा आपने आप जानते हैं ये बहुत ही अच्छी है हर तैयारी के लिए, एस सी वर्मा फिजिक्स के लिए। और नीट फिजिक्स, नीट फिजिक्स मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके क्वेश्चंस जो हैं वो कहीं ना कहीं टकराते हैं पीजीटीज़ में भी और टीजीटी के क्वेश्चंस में भी। तो इसके दो हज़ार दस से पंद्रह के मतलब थोड़े पुराने जो इन the sense मैं कहूँ सीपीएमटी स्टाइल के जो रहे हों उनके क्वेश्चंस तो आप ज़रूर देखें, प्रैक्टिस भी करें। इससे फ़ायदा ये होगा कि अच्छे लेवल के क्वेश्चन करने में हम आसान क्वेश्चन तो आराम से कर ही ले जाएंगे, प्लस हमारा I Q level भी इतना अच्छा हो जाएगा कि पीजीटी तो काफ़ी मदद करेगी। क्योंकि मैंने खुद टीजीटी दो हज़ार सोलह का साइंस का इंटरव्यू निकाला था, बट अनफॉर्चुनेटली मैं बायोलॉजी का था तो मुझे मना कर दिया गया क्योंकि बायोलॉजी को फिर से एग्ज़ाम दे के मुझे पहुंचना होगा वहाँ। तो मैं इसीलिए आपसे ये शेयर करना हो कि मैं किस तरीके से तैयारी किया था। Practice sets K V S, N V S, D triple S B किसी का भी मिले, ज़रूरी नहीं है कि कोई you U P T G T का ही हमें मिले तब तक बिना हम पढ़ाई नहीं करें, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये मिल जाए तो देखिए क्वेश्चन कहीं भी हो वही होगा। अगर वो फोर्स या बल से क्वेश्चन बनेगा तो उसी ही अकॉर्डिंग बनेगा, उसके लॉस पे उसके न्यूमेरिक्स बनेंगे, ठीक, लॉस पे पूछे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं है कि कुछ नया बन जाएगा, ठीक। चलिए, तो यानी हमारे लिए फिजिक्स का क्या है, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ, नूतन पब्लिकेशंस और एस सी वर्मा, नीट की फिजिक्स के क्वेश्चन, कोई भी प्रैक्टिस सेट्स आप ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पे देखें दोस्तों, एक है please don't buy T G T P G T competitions books. ये क्यों मैं लिख रहा हूँ, ये बहुत जानना ज़रूरी है। देखिए बाज़ार में इस समय आपको या आपने पहले भी अगर किसी ने ख़रीदा होगा तो टीजीटी पीजीटी के हिंदी में, खासकर हमारे हिंदी भाषी इसके लिए दोस्त जो हैं वो काफ़ी परेशान होते हैं, यूपी बोर्ड से रिलेटेड हैं, क्योंकि इंग्लिश में मटेरियल्स ज़्यादा मिलते हैं। एज आ अगर आप लोग नए हैं, मेरे साथी नहीं हैं जो टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं, तो प्लीज़ टेलीग्राम से मेरे चैनल से जुड़ जाइए। उसमें बहुत से मटेरियल्स हम लोग साथ में बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कर रहे हैं। अराउंड टू ट्वेंटी के आसपास हमारे साथी लोग हैं जो जुड़े हुए हैं और मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो प्लीज़ ज़रूर जुड़ें। वहाँ पे आपको इस तरीके के मटेरियल मिलेंगे जिससे आपको परेशानियाँ थोड़ी कम होंगी, ठीक। तो आ जाते हैं हिंदी जो हमारे मीडियम के दोस्त हैं उनको बहुत ही परेशानी होती है और वो क्या करते हैं, किताबें ख़रीदते हैं किसी भी पब्लिकेशन की, मैं पब्लिकेशन पर नहीं जाऊँगा बट पब्लिकेशन की ख़रीदते हैं। याद रखिए उसमें केमिस्ट्री भी मिलेगा आपको, फिजिक्स भी मिलेगा, बट उसको अगर आप पढ़ेंगे तो वो स्टैंडर्ड आपका नहीं है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपने काफ़ी मेहनत करके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ पास किया है, डिग्री पास किया है, पीजीटी दे रहे हैं तो ऑब्वियसली उन्होंने मास्टरी की ही है, मतलब पीजी की है, तो वो लेवल जो आपका है वो इन किताबों से नहीं मिलना। और आजकल आप देखिए स्टैंडर्ड बढ़ ही रहा है क्वेश्चंस के, तो कहीं ना कहीं स्टैंडर्ड बढ़ जाने पर वो किताबें आपके काम की नहीं रहेगी। बस ये रहता है कि हाँ सिलेबस इकट्ठे हैं, हम चलो भाई एक साथ देख लेते हैं, बस इतना ही रहता है। लेकिन दोस्तों याद रखिए ये उतने अच्छे नहीं हैं जितनी अच्छी आपकी किताबें हैं। मैं फिर से कह रहा हूँ, ज़्यादा अच्छा है आपके लिए प्रैक्टिस सेट्स। प्रैक्टिस सेट्स क्या, अगर ये इंग्लिश में मिले तो और अच्छा है, ठीक है। ये हिंदी इंग्लिश का जो परेशानी होती है, मेरे बहुत से दोस्त मुझे फ़ोन करके कहते हैं कि सर हिंदी में मटेरियल अगर हो जाए तो बहुत अच्छा है, या कैसे तैयारी करें। देखिए दोस्तों, इंग्लिश तो हमने पढ़ी है सबने, और जो यू पी बोर्ड का बंदा है उसने ग्रामर बहुत अच्छी पढ़ी है, तो कौन कहता है कि वो पीछे रह जाएगा? मैं नहीं समझता ऐसा कुछ। तो प्लीज़ ऐसे जो हमारे बंधु हैं, प्लीज़ इस चीज़ को पकड़ें। काफ़ी समय हमारे पास है और बस शुरू हो जाने हैं, एक छोटी सी शुरुआत करनी है, छोटी सी शुरुआत करनी है, अपने आप ये चीज़ें हो जाएंगी। तो दोस्तों आपकी पुरानी जो किताबें हैं जिनको आपने रख रखा है उसकी धूल को झाड़िए और उसे ज़रूर देखिए, पुरानी यादें आएंगी और पढ़ने में भी बहुत मज़ा आएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग अगर आ जाते हैं तो केमिस्ट्री पे अगर हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करने की, केमिस्ट्री तो लाइकवाइज जैसे हम लोगों ने बात की कि फ़िज़िक्स के लिए हमारे लिए ज़रूरी है पुरानी किताबों को, उसी तरीके से अगर हम देखें तो यहाँ पे केमिस्ट्री के लिए भी पुरानी किताबें हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं। जैसे एन सी ई आर टी नहीं है तो आप ले सकते हैं, जी आर बी की बुक्स फिजिक्स के लिए भी आती है। जी आर बी की बुक्स जिसमें ओ पी टंडन साहब का बहुत नाम है, आप बहुत पहले से ही इनसे तरीके से अवेयर हैं, किताबें भी पढ़ी हैं, मैंने भी पढ़ी हैं, बहुत ही उपयोगी हैं। तो जी आर बी की बुक्स आप पढ़ सकते हैं। इनके पीछे क्वेश्चंस भी होते हैं। मैं ये फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों को ले लीजिए अगर हम बात करें तो ये इनके पीछे क्वेश्चंस भी होते हैं जिनको आप लगा के प्रैक्टिस भी कर सकते हो। तो यानी आपको पुराने अभी भी इसमें कोई खर्चा नहीं हो रहा है, पुरानी चीज़ों से ही आप अभी भी चीज़ों को ग्रैप्स कर सकते हो, पकड़ सकते हो, अपने सिलेबस पे पकड़ बना सकते हो। एच सी श्रीवास्तव, नूतन पब्लिकेशन और K N Sharma B S C chemistry की बुक्स भी आपके काम आ सकती है, जो first year, second year, third year की है। आजकल तो अलग अलग भी मिलने लगी है सिंपल लैंग्वेज में, लेकिन अगर आप उसको देखोगे तो कहीं ना कहीं वो ट्वेल्थ के लेवल को ही बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया होता है। तो फिर जाहिर सी बात मैं फिर से आपसे वही कह रहा हूँ कि आपकी पुरानी किताबें आपके लिए आज भी बहुत उपयोगी हैं, अननेसेसरी बाहर जाके पैसे खर्च करने में। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे अगर हम लोग आ जाएं तो जैसे कि हमने बात ही की थी कि नीट क्वेश्चन पेपर और प्रीवियस ईयर, तो ऑब्वियसली बुक्स में ये बहुत ज़रूरी है। देखिए दोस्तों, इसके लिए कोई किताबें महंगी हैं थोड़ी, ज़रूरत नहीं है ख़रीदने की, क्योंकि आपके पास स्मार्टफोन है ही है और पी डी एफ ज़बरदस्त तरीके से अवेलेबल है। मेरे चैनल में भी अवेलेबल हैं, जिसमें आप जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट करिए, खूब प्रैक्टिस करिए। तो अभी भी आपको कोई पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है और आराम से आप अपनी पढ़ाई कर सकते हो, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत से मैंने देखा लोग किताबों को ख़रीदने के लिए बात कर रहे हैं ये इस तरीके का, बहुत सी पब्लिकेशन का, लेकिन कोई ज़रूरत, क्योंकि मैंने खुद निकाला है मैं खुद भी एक प्राइवेट टीचर ही हूँ और मैं तो अलग से माइक्रोबायोलॉजी पढ़ाता हूँ, तो मेरे लिए भी स्ट्रीम थोड़ी अलग हो जाती है। फिर भी मैंने इसको किसी तरह से अपने को इसी चीज़ों में से ही इस चीज़ क्या कहते हैं इंटरव्यू के लिए कवर किया था। ठीक, चलिए नेक्स्ट वाले पे आते हैं। अगर हम लोग तो हम मैंने यहाँ पे कुछ सिलेबस के लिए दोस्तों रख रखा है, अगर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि अगर आप सिलेबस टीजीटी का या पीजीटी का देखोगे तो ये फिजिक्स का एक्चुअली मैंने थोड़ा सा उदाहरण दे रखा है। तो इनमें अगर आप देखो तो भौतिकी, भौतिकी का प्रयोजन, भूमिका, ये सभी जो कुछ हैं वो लगभग आपको मिलेंगी। देखिए समतल में गति अगर आप देखो तो वहाँ पे सदिश राशियों में डायमेंशन पे बहुत सवाल आते हैं, और यहाँ देखिए आराम से आपको विमाओं पे सवाल मिल जाएंगे, क्वेश्चन में मिल जाएगा। जड़त्व क्या नियम, न्यूटन का नियम तो ऑब्वियसली कहा मैंने कहा ही कि गति का नियम यहाँ भी है, और वो अननेसेसरी की किताबों में इन्हीं को कट एंड पेस्ट करके किताबों को खरीदने की ज़रूरत नहीं है। यानी आपकी आज भी पुरानी किताबें आपके लिए बहुत ही शानदार हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं कहना चाहूँगा कि पहली बात, पुरानी किताबें जो आपने रख रखी हैं वो बहुत ही अच्छी हैं, उसे पढ़िए, हमारे लिए फ़ायदेमंद हो जाएगा, हमारा टीचिंग स्किल भी अच्छा होगा, क्योंकि हम इन्हीं चीज़ों को तो ही पढ़ा रहे हैं, तो अननेसेसरी इधर उधर किताबों को जाने ढूंढने के लिए क्या ज़रूरत है। पुरानी किताबें हुई। दूसरा, हम पीडीएफ्स डाउनलोड कर लीजिए, बहुत है, इंटरनेट इस समय ज़बरदस्त तरीके से आपको प्रोवाइड करता है, इस lockdown में तो इसने ये सिखा ही दिया है। ठीक, तीसरी अगर मैं बात कहूँ तो आप नीट लेवल की, मैं आईआईटी इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि आईआईटी में जो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में थोड़े एडवांसमेंट आपको दिखती है, थोड़े कॉन्सेप्चुअल ज़्यादा हो जाते हैं, तो वहाँ पे ना करके आप नीट को बहुत अच्छे तरीके से पकड़ सकते हो। नीट या सीपीएमटी पुराने टाइम्स के पेपर भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से। अच्छा, जिनमें इनमें बायो वाले भी जो हैं उनके लिए भी फ़ायदा हो जाएगा। ठीक, अच्छा ये रहा नीट, पुरानी किताब ये रहे। और आप अगर लेना ही चाहते हैं क्या क्या कहते हैं किताबों को, तो अच्छा है कोई पुरानी प्रीवियस ईयर पीडीएफ्स जो होते हैं उनका, या प्रैक्टिस सेट। फिर से मैं कहूँगा अपने अपने प्यारे दोस्तों को कि हिंदी इंग्लिश, ये जो बातें काफ़ी रही हैं कि हिंदी इंग्लिश में ना फेर पड़ें प्लीज़। आपने देखा होगा अभी यूपी पीसीएस की में इंटरव्यू में इंग्लिश ज़बरदस्त बोलबाले से रहा है, तो ऑब्वियसली है कि हमें मटेरियल भी एक तरीके से कहें साइंस में अच्छी मिलती हैं। आप देखो तो किताबें बहुत शानदार शानदार आपको मिलेंगी इंग्लिश में, जो समझने में भी आसान है। ऐसा नहीं है, थोड़ी सी हमें मेहनत करने की ज़रूरत है। हमारे पास वक्त ऐसा नहीं है कि तुरंत ही नोटिफिकेशन आएगा और अगले महीने ही पेपर हो जाएगा, ये तो इम्पॉसिबल की बात ही है। तो जाहिर सी बात हमारे पास करीबन दो महीने का तो वक्त मिलेगा ही मिलेगा, जिसमें हम इन चीज़ों को देख सकते हैं।
ठीक, ज़्यादा से ज़्यादा तो हमारे दोस्त जो पढ़ाई कर रहे हैं, जिनके अभी ज़रूरत नहीं है कुछ पढ़ाने की, उनके लिए तो भाई समय ही समय है। लेकिन जो हमारे टीचिंग स्किल्स अभी भी टीचिंग जॉब में हैं, उनके लिए कम से कम आप तीन से चार घंटे ही निकालें, तीन से चार घंटे। और जिनको अभी भी प्रॉब्लम लग रही है, खासकर उनको जिनको डर है कि बायोलॉजी पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा पेपर में, या बायो का पेपर होगा कि नहीं होगा, अभी भी बहुत पशुपेश चल रहे हैं। वैसे कहा गया है विज्ञान एक और विज्ञान दो, लेकिन हम अगर मान के भी चलें कि अगर ना भी हो तो उनके लिए, तो जाहिर सी बात उनके लिए शुरुआत आप नाइन्थ एंड टेंथ की फ़िज़िक्स एंड केमिस्ट्री से कर सकते हैं, क्योंकि बायो पढ़ाते पढ़ाते वो काफ़ी हद तक इससे दूर हो चुके हैं। शुरुआत करिए, छोटी सी ही शुरुआत करिए। मैं फिर से आप आपसे दोस्तों से कहूँगा कि प्लीज़ दोस्तों छोटी सी शुरुआत ज़रूर करिए। नहीं करेंगे तो दिक्कतें होती रहेंगी, क्योंकि तब आपको पता नहीं चलेगा कहाँ से करिए। मैं खुद कर रहा हूँ तो आप भी करिए दोस्तों। साथ में हम सब लोग एक साथ मिलके ज़रूर ही इंटरव्यू तक पहुँचेंगे। और टीजीटी में तो खैर अब इंटरव्यू भी शायद ख़त्म हो जाए, बहुत अच्छी बात रहेगी। पीजीटी के लिए अगर हम कहें, हमारे लिए जो हम और एडवांस लेवल का रहेगा, उनमें हम इंटरव्यू तक पहुँचेंगे तो वो और अच्छा रहेगा। और कहीं ना कहीं हम लोग एक जॉब अपनी, क्योंकि हमें एक ही सीट चाहिए, हम अपनी सीट को सिक्योर करके रहेंगे। दोस्तों जैसा कि आपको मैं ये दिखा भी दूं कि ये पेपर में आया था कि अगले माह नई भर्ती का विज्ञापन जारी करेगा चयन बोर्ड, तो ये सब आप लोगों ने देख ही चुके हैं। काफ़ी हद तक तरीके सब लोग अवेयर हैं, इसमें काफ़ी मेहनत किया है लोगों ने, काफ़ी मोर्चा हमारे भाई बंधुओं ने, उन्हीं की ये मेहनत है जो आज हम लोगों को एक एक तरीके से अच्छी खबर मिल रही है इस lockdown के असर में। और मैं ऊपर वाले से ये विनती करूँगा कि ज़रूर ये जल्दी से ही जल्दी आ जाए और हम सभी लोग फिर से एक लहर में, एक लय में आ जाएं आगे की तैयारी करने के लिए। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, मेरी सलाह पसंद आए तो please like, share and subscribe ज़रूर करिए। दोस्तों आपके एक छोटी सी हेल्प हमें बहुत ही मोटिवेट करती है आगे का काम करने के लिए। So thanks for the watching.